Hello everyone, welcome to the study with Mayank. मैं हूं आपका मयंक। हम लोग यहां पर class eleventh N C E R T geography के अंतर्गत भौतिक भूगोल के मूल सिद्धांत किताब कवर कर रहे हैं। आज आपका यहां पर अध्याय दूसरा है। यहां पर हम लोग पृथ्वी की उत्पत्ति एवं विकास के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। देखते हैं हमें क्या क्या डिस्कस करना है यहाँ पर। आज के अध्याय में हम लोग न सिर्फ पृथ्वी की उत्पत्ति के बारे में बल्कि हम अपने सौरमंडल के बारे में और जो हमारा सौरमंडल जिस आकाशगंगा का पार्ट है उस आकाशगंगा के बारे में और आकाशगंगाओं से मिलकर ब्रह्मांड का निर्माण होता है तो ब्रह्मांड के बारे में भी जानेंगे। यानी कहने का मतलब यह है कि हम ब्रह्मांड, आकाशगंगा, तारे या फिर जो सौरमंडल हैं और सौरमंडल में जो ग्रह हैं, उपग्रह हैं, उन सब की उत्पत्ति कैसे हुई है, उन सब के बारे में पढ़ने वाले हैं। देखिए, क्लास सिक्स में हम लोगों ने जो ब्रह्मांड है उसके बारे में हल्का सा जाना था। हालांकि वहां पर हमने केवल चीज़ों को फैक्ट के रूप में देखा था, वहां पर उनकी उत्पत्ति के बारे में बहुत ज़्यादा चर्चा नहीं की थी। हमने केवल ये जाना था कि हमारी जो ब्रह्मांड है, ब्रह्मांड के भीतर हमारी जो आकाशगंगा है उसका नाम मंदाकिनी बे है, मिल्की वे है, यानी जिसको मंदाकिनी भी कहा जाता है। और मिल्की वे का पार्ट हमारा सौरमंडल है। सौरमंडल में हमारे सूर्य केंद्र में है और बाद बाकी आठ ग्रह हैं। तो उतना हमने केवल जाना था। आज के अध्याय में हम क्या जानेंगे, इन सब का ओरिजिन कैसे हुआ है, कैसे इन सब की उत्पत्ति हुई है, ये सब चीजें जानेंगे। देखिए, कुछ कुछ चीजों को हम यहाँ पर रिकैप करना चाहेंगे ताकि आपके माइंड में चीजें और क्लियर हो जाएं। जैसा कि आप लोग जानते हैं, जब हम लोग अपने अंतरिक्ष को देखते हैं तो आपके मन में ख्याल आता हुआ कि हमारा अंतरिक्ष कहाँ तक फैला हुआ है, कहाँ पर इसकी सीमाएं हैं, कहाँ पर जाकर इसका विस्तार रुकता है। तो यकीनन जो आपका अंतरिक्ष है ये असीम है, इसकी कोई सीमा ही नहीं है, लगातार ये फैल रहा है तो असीम है। तो जो आपका असीम जो अंतरिक्ष आप लोग देख रहे हैं इसको वैज्ञानिक ब्रह्मांड नाम देते हैं, इसको ब्रह्मांड नाम दिया गया है। और देखिए, जो हमारा ब्रह्मांड है इसमें लाखों करोड़ों तारों के समूह हैं जिन्हें आकाशगंगा कहा जाता है। तो आकाशगंगा से मिलकर आपका ब्रह्मांड का निर्माण हुआ है। तो ब्रह्मांड के भीतर क्या आ जाती है, ब्रह्मांड के भीतर आपकी आ जाती हैं आकाशगंगाएं आ जाती हैं। और हर आकाशगंगा में लाखों या हजारों तारों के समूह होते हैं। और आकाशगंगाओं के भीतर कई सारे सौरमंडल भी होते हैं। जैसा कि हम जानते हैं कि हमारा जो सौरमंडल है ये मंदाकिनी आकाशगंगा का पार्ट है। तो मंदाकिनी आकाशगंगा में केवल हमारा ही सौरमंडल नहीं है, अन्य सौरमंडल भी हैं। तो हर आकाशगंगा में लाखों या हजारों की संख्या में सौरमंडल हो सकते हैं। तो यहाँ पर जो आकाशगंगा है इसके अंदर आ जाते हैं आपके सौरमंडल और सौरमंडल के अंदर आ जाते हैं आपके ग्रह। तो ऐसे करके यहाँ पर ये कॉन्सेप्ट है। देखिए, ये कॉन्सेप्ट हमने क्लास सिक्स में आपको बताया था और यहाँ भी हम क्लियर कर दे रहे हैं ताकि जब जब मैं ब्रह्मांड का नाम लूँ, आकाशगंगा का नाम लूँ या फिर सौरमंडल या ग्रहों का नाम लूँ तो आपके मन में कंफ्यूजन ना हो। इसी वजह से मैंने यहाँ पर ये बेसिक जो बुनियादी बातें थी आपको समझाई हैं। अब देखिए, हम यहाँ पर जानेंगे कि पृथ्वी की जो उत्पत्ति की आरंभिक विचारधारा है ये क्या कहती है।
देखिए, जैसा कि आप लोग जानते हैं, जब से पृथ्वी पर मानव की उत्पत्ति हुई है, मानव का उद्भव हुआ है, और जैसे जैसे मानव के अंदर विकास हुआ है, जैसे जैसे मानव के अंदर चेतना आई है, तो मानव ने जानने का प्रयास किया है कि मानव का विकास कैसे हुआ, मानव पृथ्वी पर कैसे आया, हम जिस ग्रह पर रह रहे हैं वो ग्रह कैसे बना, हमारे आसपास जो सूर्य हम देख रहे हैं, जो तारे हम देख रहे हैं, ये सब कैसे बने। स्टार्टिंग में चूंकि मानव जो था वो ईश्वरीय शक्ति पर बहुत ज़्यादा बिलीव करता था, तो उसका मानना यह था कि ये सारी चीज़ें ईश्वर ने बनाई हैं। लेकिन समय के साथ साथ क्या हुआ, समय के साथ साथ जो ईश्वर वाला कॉन्सेप्ट था इसका खंडन भी जरूरी था। फिर लोगों को लगने लगा कि कुछ तो तार्किक रीजन होना चाहिए, कुछ तो वैलिड रीजन होना चाहिए कि हम ये कह सकें कि ऐसे हमारा ग्रह बना है, सूर्य ऐसे बना है। तो इसी के क्रम में यहाँ पर कुछ विद्वान निकल कर आए हैं जिन्होंने अपनी विचारधारा दी है। तो यहाँ पर सबसे पहले विद्वान है थेल्स। तो थेल्स ने यहाँ पर एक तत्ववाद सिद्धांत दिया है। देखिए, थेल्स के अनुसार जल से ही सभी वस्तुओं की उत्पत्ति होती है और अंततः इसी में सभी वस्तुएं विलीन हो जाती हैं। यानी कि थेल्स थे, ये पहले विद्वान थे जिन्होंने जो ईश्वर की विचारधारा थी इसका खंडन किया और इनका मानना यह था कि जल से ही सारी वस्तुएं बनती हैं और एंड में इसी में विलीन हो जाती हैं। यानी इन्होंने ये कॉन्सेप्ट दिया कि जल से हमारी पृथ्वी बनी है। थेल्स के बाद अगले विद्वान आ जाते हैं एनेक्सिमेनीज। देखिए, एनेक्सिमेनीज ने पृथ्वी की उत्पत्ति का कारण वायु को माना है। इनका मानना यह था कि वायु जो है असीम और अनंत है, वायु ही अग्नि का रूप लेती है और ये तरल होकर जल बन जाती है और जमकर ये पृथ्वी के रूप में परिणत हो जाती है। यानी ऐसे करके इन्होंने एक तत्व को बहुत सारे तत्वों में कन्वर्ट किया। तो एनेक्सिमेनीज का ये बहुतत्ववाद सिद्धांत है। इसके बाद आ जाते हैं पाइथागोरस। देखिए, पाइथागोरस क्योंकि गणितज्ञ थे तो इन्होंने पृथ्वी की जो व्याख्या है, उत्पत्ति की जो व्याख्या थी, इन्होंने गणितीय आधार पर करने का प्रयास किया। इन्होंने ये कहा कि जो कुछ आप लोग देख रहे हैं संसार में, जो कुछ आप देख रहे हैं वो सब एक संख्या मात्र है और इन्होंने किसी एक पदार्थ को संसार की उत्पत्ति का कारण ना मानकर उसके स्वरूप को, यानी पदार्थ के स्वरूप को इसका कारण माना। यहाँ पर एक चौथे विद्वान भी हैं, इनका नाम है हेराक्लीटस। तो इन्होंने जगत की उत्पत्ति का मूल कारण जो है ये अग्नि को माना है। तो ये देखिए, ये सब नाम पूछे जाते हैं कि किसने पृथ्वी की उत्पत्ति का कारण जल को माना है, किसने जो है वायु को माना है, ये सब नाम पूछे जाते हैं। हालांकि आपकी एन सी ई आर टी में नहीं दिए गए हैं, यहाँ पर मैं स्टैंडर्ड बुक से ये सारी चीजें ऐड कर रहा हूं। अब कुछ आरंभिक सिद्धांत हैं। देखिए, एक चीज मैं आपको स्पष्ट कर दूं, आरंभिक विचारधारा और सिद्धांत में अंतर होता है। सिद्धांत को लोग प्रूव करने की कोशिश करते हैं, सिद्धांत के लिए वैज्ञानिक आधार भी होते हैं। विचारधारा के लिए कोई वैज्ञानिक आधार की आवश्यकता नहीं है। विचारधारा के लिए क्या है कि आप किसी बात को लेकर दृढ़ हो तो वो आपकी विचारधारा हो गई, जबकि अगर आप सिद्धांत देते हैं, सिद्धांत की वैज्ञानिक प्रतिपुष्टि होना आवश्यक है। तो यहाँ पर पृथ्वी की उत्पत्ति के संदर्भ में, ग्रहों की उत्पत्ति के संबंध में यहाँ पर कुछ आरंभिक सिद्धांत दिए गए हैं। तो ग्रहों की उत्पत्ति संबंधी जो विचारधाराएं हैं इनको दो वर्गों में बांटा जा सकता है। यहाँ पर पहली संकल्पना है, इसको अद्वैतवादी संकल्पना कहा जाता है। अद्वैतवादी का मतलब क्या है कि यहाँ पर एक सिंगल तत्व से पृथ्वी की पृथ्वी या अन्य ग्रह बने हैं, ऐसा यहाँ पर मानना है। तो इस विचारधारा के समर्थक हैं, इनका ये मानना है कि जो आपके ग्रह हैं, यानी ग्रहों में आपके पृथ्वी या फिर जो अन्य ग्रह आ जाते हैं, इन सब की उत्पत्ति किसी एक ही वस्तु या फिर पिंड से हुई है। देखिए, जैसा कि हमने आपको स्पष्ट कर दिया कि अद्वैतवादी का मतलब क्या होता है, केवल एक तत्व से बनना। तो ये लोग मानते हैं कि पृथ्वी हो या फिर जो अन्य ग्रह हैं, ये सब एक ही वस्तु या पिंड से बने हैं। और इस संकल्पना को पैतृक परिकल्पना यानी पेरेंटल हाइपोथेसिस भी कहा जाता है।
इस विचारधारा के समर्थकों में कांट और लाप्लास का सिद्धांत ये सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण और प्रसिद्ध है। तो यहां पर हम दोनों लोगों के सिद्धांतों के बारे में देखेंगे। तो सबसे पहले जाता है कांट की वायव राशि परिकल्पना, यानी gaseous mass theory of Kant. देखिए, इसका प्रतिपादन कांट कांट एक जर्मन दार्शनिक थे। तो कांट ने सत्रह सौ पचपन में न्यूटन के गुरुत्वाकर्षण नियमों के आधार पर अपना सिद्धांत दिया था और इस सिद्धांत के अनुसार ब्रह्मांड में दैव निर्मित पदार्थों के छोटे छोटे कण उपस्थित थे। इनका मानना यह था कि ब्रह्मांड में पहले से ही दैवी निर्मित यानी ईश्वर निर्मित जो छोटे छोटे कण हैं, पदार्थों के छोटे छोटे कण हैं, ये उपस्थित थे, जो बहुत ज्यादा कठोर, शीतल और गतिहीन थे। बाद में इन्होंने माना कि गुरुत्वाकर्षण बल की वजह से ये कण क्या है, इन कणों में गति हुई है, यानी यानी गुरुत्वाकर्षण बल के कारण ये कण एक दूसरे से टकराने लगे हैं, जिसके परिणाम स्वरूप चूंकि कण जब टकराएंगे आपस में तो क्या होगा कि संगठन भी होगा, घर्षण भी होगा, तो ऐसे करके ऊष्मा उत्पन्न होगी, जिसके परिणाम स्वरूप ऊष्मा और भ्रमण गति उत्पन्न हुई। छोटे छोटे कण जो हैं ये मिलकर बड़े पिंडों में और बड़े बड़े पिंड मिलकर विशाल पिंडों में परिवर्तित होने लगे और अंततः विशाल गैसीय पिंड यानी जिसको निहारिका कहा जाता है, इसकी उत्पत्ति हुई। निहारिका की अत्यधिक घूर्णन गति के कारण ऊष्मा में वृद्धि हुई, यानी जब निहारिका में भी घूर्णन प्रारंभ हुआ तो यहां पर क्या हुआ, यहां पर जो ऊष्मा है उसमें वृद्धि हुई, जिसके कारण अपकेंद्री बल यानी सेंट्रीफ्यूगल जो फोर्स है ये अपकेंद्री बल से अधिक हो गया है। देखिए, अपकेंद्री और अभिकेंद्री बल के बारे में आपने फिजिक्स में पढ़ा होगा, यहां पर मैं उदाहरण दे देता हूं। देखिए, जब आप वॉशिंग मशीन में अपने कपड़ों को सुखाते हैं तो आपके कपड़े कैसे सूख जाते हैं? वॉशिंग मशीन में जब आप अपने गीले कपड़ों को डाल देते हैं ड्रायर में तो क्या होता है, ड्रायर घूमता है, बहुत तेजी से घूमता है। तो जो ड्रायर घूमता है, ड्रायर में क्या होता है, अपकेंद्री बल कार्य करता है, यानी केंद्र से बाहर की ओर, केंद्र से बाहर की ओर जो बल लगता है उसको अपकेंद्री बल कहा जाता है। अभिकेंद्री का मतलब क्या होता है, जो बल केंद्र की ओर लगे उसे अभिकेंद्री बल कहा जाता है। तो जो आपका वॉशिंग मशीन का ड्रायर होता है उस ड्रायर में अपकेंद्री बल बनता है, जिसके कारण क्या होता है कि कपड़ों का पानी होता है वो उसके केंद्र से निकलकर बाहर की ओर चला जाता है। तो ऐसे करके क्या होता है, कपड़े सूख जाते हैं। तो यहां पर वही चीज समझाने का प्रयास किया गया है कि निहारिका की अत्यधिक घूर्णन गति की वजह से ऊष्मा में वृद्धि हुई और इसकी वजह से जो आपका अपकेंद्री बल है ये अभिकेंद्री बल से अधिक हो गया, यानी कि जो केंद्र की ओर लगने वाला जो बल था अब ये बल बाहर की ओर लगने लगा, तो ये अपकेंद्री बल अधिक हो गया है। और इस तप्त और घूमते हुए निहारिका से गोल आकार के जो अनेक छल्ले हैं ये बाहर निकले हैं और ये शीतल होकर ग्रहों में परिवर्तित हो गए हैं। इनका मानना यह था कि जो निहारिका थी इसमें लगातार घूर्णन गति हो रही थी और इस घूर्णन गति की वजह से यहाँ पर जो अपकेंद्री बल है ये अभिकेंद्री बल से अलग हो गया है। इसकी वजह से यहाँ पर गोल आकार के जो अनेक छल्ले थे ये अलग अलग हो गए हैं इससे, और ये बाद में जाके ठंडे हो गए हैं। ठंडे होने पर ये ग्रहों में परिवर्तित हो गए हैं। और निहारिका का जो भाग अवशिष्ट रह गया उसे इन्होंने सूर्य का नाम दे दिया, यानी कि इनका मानना यह था कि निहारिका का जो भाग अवशिष्ट रह गया वो सूर्य के रूप में परिवर्तित हो गया। और कालांतर में उपर्युक्त प्रक्रिया जो है इसकी पुनरावृत्ति फिर से हुई है और इसी पुनरावृत्ति की वजह से ग्रह से उनके उपग्रहों का निर्माण हुआ है। तो ये थ्योरी इन्होंने दी है।
इसके बाद आ जाते हैं लाप्लास की थ्योरी पर। तो लाप्लास की जो है निहारिका परिकल्पना, देखिए सत्रह सौ छियानवे ईस्वी में फ्रांसीसी गणितज्ञ लाप्लास ने कांट की जो परिकल्पना थी इसमें संशोधन प्रस्तुत किया, जो निहारिका परिकल्पना के नाम से जाना जाता है, यानी नेबुलर हाइपोथेसिस के नाम से ये जाना जाता है। और इस परिकल्पना के अनुसार जो ग्रहों का निर्माण हुआ है ये धीमी गति से घूमते हुए पदार्थों के बादल से निर्माण हुआ है। और इनका मानना यह था कि जो धीमी गति से घूमता हुआ जो पदार्थों का बादल है, जिसको निहारिका या नेबुला कहा जाता है, ये सूर्य की युवावस्था से संबद्ध थे। यानी कहने का मतलब यह है कि जो जो इन्होंने नाम दिया है कि ये जो बादल है स्टार्टिंग का, ये बादल सूर्य की युवावस्था से जुड़ा हुआ है। समय बीतने के साथ साथ क्या होता है कि निहारिका की गति के कारण विकिरण और ऊष्मा का ह्रास होने से इसका जो बहिर्भाग है, यानी जो निहारिका का जो बाहरी भाग है, ये ठंडा होने लगता है, जिससे इसके आकार और आयतन में कमी आने लगी। यानी जैसे जैसे ये इसका बाहरी भाग ठंडा होने लगा है तो इससे इसका जो निहारिका का आकार है और आयतन इसमें कमी आने लगी, और आयतन में कमी के कारण निहारिका की गति है इसमें निरंतर वृद्धि होने लगी। जैसे इसके जैसे जैसे इसका आयतन कम होता गया, इसकी निहारिका की जो गति थी यानी जो गैसीय बादल था इसमें निरंतर वृद्धि होने लगी। घूर्णन गति में वृद्धि से जो अपकेंद्री बल है इसमें वृद्धि हुई है, और तब निहारिका से एक छल्ला अलग हुआ है और ये कई छल्लों में खंडित हो गया है। यानी जो वही चीज यहां पर बताई गई है जो कांट की वायव राशि परिकल्पना थी, वहां पर बताया गया था कि निहारिका में क्या हुआ, निहारिका घूमती हुई निहारिका में जो अपकेंद्री बल बल था वो अभिकेंद्री बल से अलग हो गया। तो यहां पर भी वही चीज बताई गई है, घूर्णन गति में जो है वृद्धि से जो अपकेंद्री बल में वृद्धि हुई है, तब निहारिका से एक छल्ला अलग हुआ है और ये कई छल्लों में खंडित हो गया है। और ये जो छल्ले हैं ये ठंडे होकर ग्रह और उपग्रह बन गए हैं, और निहारिका का जो शेष भाग है ये हमारा सूर्य है। देखिए कालांतर में फ्रांसीसी विद्वान रॉस ने लाप्लास की परिकल्पना में संशोधन किया है। तो यहां पर कुछ कुछ परिकल्पनाएं ये दी गई हैं। अब देखिए इसमें हमने अद्वैतवादी संकल्पना के बारे में जान लिया। अब यहां पर हम आरंभिक विचारधारा में जो द्वैतवादी संकल्पना है, ड्यूलिस्टिक कॉन्सेप्ट है, उसके बारे में भी जानेंगे। देखिए इस विचारधारा के समर्थकों का मानना था कि ग्रहों की उत्पत्ति या फिर जो आपके अन्य ग्रह हैं इनकी उत्पत्ति दो पदार्थों से या पिंडों से या फिर तारों के संयोग या संपर्क से हुई है, इसीलिए संकल्पना को बाई पेरेंटल कॉन्सेप्ट के नाम से भी जाना जाता है। तो द्वैतवादी संकल्पना में किन किन वैज्ञानिकों की संकल्पनाएं आ जाती हैं, तो वहां पर हमने सारी संकल्पनाओं के बारे में बताया है। तो सबसे पहले यहां पर है चैम्बरलेन और मोल्टन की ग्रहाणु परिकल्पना। देखिए ग्रहाणु परिकल्पना का प्रतिपादन चैम्बरलेन और मोल्टन ने सन उन्नीस सौ पांच ईस्वी में किया था। देखिए कुछ स्रोतों में उन्नीस सौ ईस्वी लिखा हुआ है, जैसे कि आपके एनसीईआरटी में भी उन्नीस सौ ईस्वी लिखा हुआ है, जबकि आप स्टैंडर्ड किताबें देखेंगे वहां सब में उन्नीस सौ पांच ईस्वी बताया गया है। इसीलिए मैंने यहाँ पर दोनों डेट यहाँ पर मेंशन कर दी है। इनके अनुसार ग्रहों का निर्माण दो विशाल तारों, सूर्य यानी कि कहने का मतलब है दो विशाल तारों में एक तो सूर्य था और दूसरा इसका एक सहायक तारा था, इनसे ग्रहों का निर्माण हुआ है। इन्होंने ये थ्योरी दी है।
इनके अनुसार जब सहायक तारा सूर्य के पास से गुजरा है तो उसके आकर्षण बल की वजह से सूर्य की सतह से असंख्य छोटे छोटे कण जो हैं ये बाहर अलग हो गए हैं। यानी कहने का मतलब यह था कि एक तो सूर्य है ये, और सूर्य के पास से एक तारा ऐसे गुजरा है, तो इसके आकर्षण बल की वजह से सूर्य से छोटे छोटे जो कण हैं ये अलग हो गए हैं और इन छोटे छोटे अलग हुए कणों को इन्होंने ग्रहाणु का नाम दिया है। यह तारा जब सूर्य से दूर चला गया है तो सूर्य की सतह से जो बाहर निकले हुए ये पदार्थ हैं ये सूर्य के चारों ओर घूमने लगे हैं और यही धीरे धीरे संघनित होकर, संघनित का मतलब ठंडे होकर ग्रहों के रूप में परिवर्तित हो गए हैं। तो ये चैम्बरलेन और मोल्टन मोल्टन का जो परिकल्पना है, ग्रहाणु परिकल्पना, ये ये सिद्धांत प्रतिपादित करती है। इसके बाद आ जाता है अगला सिद्धांत, जेम्स जीन्स और जेफरी की ज्वारी परिकल्पना। तो देखिए जेम्स जीन्स और जेफरी ने जो ग्रहाणु परिकल्पना थी चैम्बरलेन और मोल्टन की, इसका समर्थन किया है। देखिए ज्वारी परिकल्पना का प्रतिपादन जो है सन उन्नीस सौ उन्नीस में जेम्स जीन्स ने किया है और तत्पश्चात जेफरी ने उन्नीस सौ उनतीस में जो जेम्स जीन्स की विचारधारा थी इसमें पुनः संशोधन किया है। देखिए जेम्स जीन्स के अनुसार सूर्य के निकट एक तारे के आने से सूर्य में क्या हुआ है, एक ज्वारी उद्भेदन हुआ है। ज्वार का मतलब आप जानते हैं कि किसी अन्य पिंड की आकर्षण शक्ति की वजह से, गुरुत्वाकर्षण शक्ति की वजह से जो पिंड होता है उसमें ज्वारी उद्भेदन होता है। जैसे आप लोग जानते हैं पृथ्वी पर जो ज्वार भाटा आते हैं तो उसके पीछे का क्या कारण है, सूर्य और चंद्रमा की जो गुरुत्वाकर्षण शक्ति है वही कारण है। तो वही चीज यहाँ पर उन्होंने सुझाई है कि जेम्स जीन्स का मानना यह है कि सूर्य के निकट एक तारा आया है, इससे सूर्य में क्या हुआ है, ज्वारी उद्भेदन हुआ है। इसके कारण एक फिलामेंट यानी एक तंतुरूपी संरचना का निर्माण हुआ है जो बाद में टूटकर सूर्य का चक्कर लगाने लगी है और ठंडा होकर ये कई टुकड़ों में विभक्त हो गई है। तो यही जो है बाद में ग्रह बन गए हैं, ऐसा इनका मानना था। फिर बाद में जब जेफरी ने इसमें संशोधन किया है तो जेफरी ने सन उन्नीस सौ उनतीस में फिर अपना सिद्धांत दिया है। तो जेफरी के अनुसार दो तारों यानी सूर्य और पास आता हुआ तारा, इसके अलावा एक और तारा था। इनका मानना यह था कि दो तारे तो ऑलरेडी थे ही थे, एक तीसरा तारा भी था जिसे उन्होंने सूर्य का साथी तारा बताया है। और जेफरी के मतानुसार आगे बढ़ता हुआ तारा जो था सूर्य के इसी साथी तारे से टकराया है। यानी कहने का मतलब यह था कि दो तारे थे, एक तीसरा तारा आया है और सूर्य के साथी तारे से आके टकरा गया है और इससे टकराने की वजह से क्या था, जो सूर्य का साथी तारा था ये टूटकर बिखर गया है और इसके टूटकर बिखरने की वजह से ग्रहों का निर्माण हुआ है। अगली और एक संकल्पना है, यह है रसेल की द्वैतारक परिकल्पना, यानी binary binary star hypothesis of Russell. देखिए द्वैतारक परिकल्पना का प्रतिपादन जो है ये अमेरिकी खगोल विज्ञानी है एच एन रसेल, इन्होंने किया था। इस परिकल्पना के अनुसार आदिकाल में सूर्य के अतिरिक्त दो और तारे थे, जिसमें से एक साथी तारा सूर्य की परिक्रमा कर रहा था। जो बात यहाँ पर जेफरी ने कही है वही बात ये भी कह रहे हैं। कुछ समय पश्चात क्या हुआ है, साथी तारा एक विशालकाय दूसरे तारे के संपर्क में आया है और विशालकाय तारे के ज्वारी बल और गुरुत्वाकर्षण बल की वजह से साथी तारे से कुछ पदार्थ जो हैं ये विशाल तारे की ओर आकर्षित होकर उसी की दिशा में चक्कर लगाने लगे हैं और इनका मानना भी यही है कि इसी पदार्थ से आगे चलकर ग्रहों का निर्माण हुआ है। तो ऐसे करके रसेल की ये द्वैतारक परिकल्पना है।
एक आगे और एक कॉन्सेप्ट दिया गया है, ये दिया है फ्रेड होयल और लिटलटन ने। देखिए फ्रेड होयल और लिटिलटन, लिटन नहीं सॉरी लिटिलटन है, तो फ्रेड होयल और लिटिलटन की जो है अभिनव तारा परिकल्पना है ये। तो इन दोनों लोगों ने मिलकर उन्नीस सौ उनतालीस में अभिनव तारा परिकल्पना का प्रतिपादन किया और इस परिकल्पना के अनुसार ग्रहों की उत्पत्ति जो है तीन तारों से हुई है। सिद्धांत है ग्रहों का निर्माण जो है सूर्य के साथी तारे में विस्फोट से हुआ है, ऐसा इनका इनकी परिकल्पना का मानना है। और साथी तारे के विस्फोट से जो बिखरे धूलकण और गैसें हैं ये सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाने लगे हैं और अंततः संगठित होकर ये इन्होंने ग्रहों का निर्माण किया है। तो ये जो है फ्रेड होयल और लिटिलटन की ये परिकल्पना है जिसको अभिनव तारा परिकल्पना के नाम से जाना जाता है। एक अगली परिकल्पना है, यह है अंतरतारक धूल परिकल्पना। देखिए अंतरतारक धूल परिकल्पना जो है इसको इंटरस्टेलर डस्ट हाइपोथेसिस भी कहा जाता है। इसे ऑटो सिमिट जो कि रूसी थे, तो इसे ऑटो सिमिट ने वर्ष उन्नीस सौ तैंतालीस में और फिर कार्ल वाइजास्कर जो कि जर्मनी के थे, इन्होंने वर्ष उन्नीस सौ पचास में अंतरतारक धूल परिकल्पना की प्रस्तुत की। सबसे पहले इसे जो है ऑटो सिमिट ने प्रस्तुत किया है जो कि एक रूसी वैज्ञानिक थे, और बाद में जर्मनी के वैज्ञानिक हैं कार्ल वाइजास्कर, उन्होंने उन्नीस सौ पचास में इसको प्रस्तुत किया है। देखिए इस परिकल्पना के अनुसार सूर्य एक सौर निहारिका से घिरा हुआ था। सौर निहारिका का मतलब जानते हैं आप, एक गैसीय बादल से ये सूर्य घिरा हुआ था जो मुख्यतः हाइड्रोजन, हीलियम और धूल कणों की बनी हुई थी। इन कणों के घर्षण व टकराने से एक चपटी तस्तरी की आकृति के बादल का निर्माण हुआ है और अभिवृद्धि के प्रक्रम द्वारा ही ग्रहों का निर्माण हुआ है। इनका मानना यह था कि सूर्य के पास में एक सौर निहारिका थी जो कि मुख्यतः गैसों से बनी हुई थी। फिर बाद में क्या हुआ है कि जो सूर्य के आसपास जो निहारिका है इसमें क्या हुआ, इसके कणों में घर्षण और टकराहट हुई है, तो ऐसे करके एक चपटी तस्तरी बनी है। तो चपटी तस्तरी की आकृति का बादल का निर्माण हुआ है। फिर क्या हुआ, फिर इसके जो ग्रहाणु थे वो और पास पास आए हैं, तो पास पास आने के प्रक्रम में ही ग्रहों का निर्माण हुआ है। तो ऐसे करके ये इनकी अंतरतारक धूल परिकल्पना है। देखिए एक बात मैं आपको यहाँ पर स्पष्ट कर दूं, आप लोग जो न्यू एनसीईआरटी पढ़ रहे हैं वहां पर केवल इन लोगों के नाम दिए गए हैं। ऑटो सिमिट का नाम दिया गया है, कार्ल वाइजेस्कर का नाम दिया गया है, इनके सिद्धांत के बारे में चर्चा नहीं की गई है। ये सारी चीजें आपकी ओल्ड ncert geography में डिटेल में दी हुई थी। मैंने ये सब चीजें यहाँ पे इसलिए मेंशन की हैं क्योंकि ये सब चीजें स्टैंडर्ड बुक में हैं और बहुत सारी परीक्षाओं में बहुत सारी जगह पर ये सिद्धांत पूछे गए हैं कि ये थ्योरी किसने दी थी, ये हाइपोथेसिस किसने दी थी और वैज्ञानिक का नाम पूछा गया है। तो इसलिए मैंने यहाँ पर ये सारी चीजें मेंशन की हैं। अब यहाँ पर ब्रह्मांड की उत्पत्ति के आधुनिक सिद्धांत बिग बैंग सिद्धांत के बारे में चर्चा की गई है। देखिए वर्तमान समय में ब्रह्मांड की उत्पत्ति का सबसे सर्वमान्य सिद्धांत बिग बैंग सिद्धांत है और इसके बारे में लगभग सभी वैज्ञानिक एकमत हैं। सबका मानना है कि ब्रह्मांड की उत्पत्ति जो है बिग बैंग की घटना पर ही आधारित है। बिग बैंग सिद्धांत को विस्तारित ब्रह्मांड परिकल्पना यानी एक्सपेंडिंग यूनिवर्स हाइपोथेसिस भी कहा जाता है। ब्रह्मांड के बारे में जैसा कि हमने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि आपका जो ब्रह्मांड है ये लाखों करोड़ों आकाशगंगाओं से मिलकर बना है। तो जब हम लोग ब्रह्मांड विस्तार की बात कहते हैं तो इसका मतलब है कि आकाशगंगाओं के बीच की दूरी लगातार बढ़ रही है।
देखिए, सिद्धांत का प्रतिपादन जॉर्ज लेमेत्रे, जो कि बेल्जियम से थे, इनके द्वारा किया गया और रॉबर्ट वैगनर ने सिद्धांत की उन्नीस सौ सड़सठ में विस्तृत व्याख्या प्रस्तुत की। विस्तारित ब्रह्मांड परिकल्पना, जिसे बिग बैंग सिद्धांत भी कहा जाता है, इसकी पुष्टि डॉपलर प्रभाव से की जा चुकी है। डॉपलर प्रभाव के बारे में आपने फिजिक्स में पढ़ा होगा। यहाँ पर मैं आपको डॉपलर प्रभाव का एक उदाहरण देता हूँ, उस उदाहरण से आप समझ सकते हैं। जैसे मान लेते हैं आप किसी रेलवे प्लेटफॉर्म पर खड़े हैं और आपसे लगभग आपके प्लेटफॉर्म से एक या दो किलोमीटर की दूरी पर कोई ट्रेन है जो कि आपके प्लेटफॉर्म की तरफ आ रही है और वहां से ये ट्रेन जो है लगातार सीटी बजा रही है। तो आप लोग क्या ऑब्जर्व करते हैं कि आपको ट्रेन की जो सीटी की आवाज़ है ये कम सुनाई देती है, और लेकिन जैसे जैसे ट्रेन आगे बढ़ती जाती है स्पीड में ही और हॉर्न देती है तो आपको जो सीटी की आवाज़ है वो बढ़ती हुई सुनाई देती है। जैसे ये ट्रेन जो है आपके प्लेटफॉर्म को क्रॉस करती है, आपको क्रॉस करके आगे जाती है, तो आप लोग फिर से ऑब्जर्व करते हैं दूरी बढ़ने के साथ साथ जो सीटी की आवाज़ है कम होती जाती है। तो ये जो है ध्वनि का डॉपलर प्रभाव है। लेकिन ये सिद्धांत जो पुष्ट किया गया है वो प्रकाश के डॉपलर प्रभाव से पुष्ट किया गया है। देखिए, इससे पहले एडविन हब्बल ने उन्नीस सौ बीस में ही ऐसे प्रमाण दिए कि ब्रह्मांड का विस्तार हो रहा है और समय बीतने के साथ साथ जो आकाशगंगाएं हैं एक दूसरे से दूर हो रही हैं। देखिए, उन्नीस सौ बीस में एडविन हब्बल ने ये बात कही थी कि ब्रह्मांड का विस्तार हो रहा है और आकाशगंगाएं एक दूसरे से दूर जा रही हैं। हालांकि उन्होंने उस समय बिग बैंग की घटना के ऊपर कोई चर्चा नहीं की थी। बिग बैंग सिद्धांत के अनुसार जो ब्रह्मांड का विस्तार है उसके बारे में यहाँ बताया गया है कैसे ब्रह्मांड बना है, कैसे इसका विस्तार हुआ है, वो यहाँ पर प्रक्रिया बताई गई है। बिग बैंग सिद्धांत कहता है कि आरंभ में बेसारे पदार्थ जिनसे आपका ब्रह्मांड बना है ये अति छोटे गोलक में यानी एकाकी परमाणु के रूप में ये एक ही स्थान पर स्थित थे। यानी बिग बैंग सिद्धांत के अनुसार जो आरंभ में ये सारे पदार्थ जो थे जिनसे आपका आज का ब्रह्मांड बना है ये सभी एक छोटे से गोलक के रूप में एक ही स्थान पर थे और इस छोटे से गोलक का आयतन अत्यधिक सूक्ष्म, तापमान और घनत्व अनंत था। बिग बैंग की प्रक्रिया में इस अति छोटे गोलक में आज से लगभग तेरह दशमलव सात अरब वर्ष पहले एक भीषण विस्फोट हुआ और विस्फोट के बाद एक सेकंड के अल्पांश के भीतर ही बृहद विस्तार हुआ। यानी यहाँ पर बताया गया कि आज से लगभग तेरह दशमलव सात अरब वर्ष पहले जो आपका छोटा सा एकाकी गोलक है इसमें भीषण विस्फोट होता है और विस्फोट के लगभग सेकंड के अंदर एक सेकंड के अंदर ही इसका एक भयंकर वाला विस्तार हुआ और इसके बाद विस्तार की जो प्रक्रिया थी वो धीमी पड़ गई। देखिए, बिग बैंग होने के आरंभिक तीन मिनट के अंतर्गत ही पहले परमाणु का निर्माण भी होता है और बिग बैंग से तीन लाख वर्षों के दौरान तापमान पैंतालीस सौ डिग्री केल्विन तक गिर गया और जो आपका परमाणु पदार्थ था इसका निर्माण हुआ और ब्रह्मांड इस समय पारदर्शी हो गया। देखिए, बिग बैंग सिद्धांत को बॉयकॉट करने के लिए, बिग बैंग सिद्धांत को इसको जो है बॉयकॉट करने के लिए एक व्यक्ति हुए होयल, तो इन्होंने भी अपना कॉन्सेप्ट प्रस्तुत किया। हालांकि इस कॉन्सेप्ट को बहुत ज़्यादा मान्यता नहीं मिल पाई। तो होयल ने जो है इसका विकल्प स्थिर अवस्था संकल्पना, स्टीडी स्टेट कॉन्सेप्ट के नाम से प्रस्तुत किया और इस संकल्पना के अनुसार ब्रह्मांड किसी भी समय में एक ही जैसा रहा है, परंतु ब्रह्मांड के विस्तार के संबंध में अधिकाधिक प्रमाण मिलने की वजह से जो होयल की संकल्पना है इसको मान्यता ज्यादा नहीं मिल पाई है।
अब बात करते हैं तारों का निर्माण। देखिए, हमने ब्रह्मांड के निर्माण की तो बात कर ली, अब बात करते हैं तारों का निर्माण कैसे हुआ। देखिए, प्रारंभिक ब्रह्मांड में ऊर्जा और पदार्थ का वितरण जो था ये समान नहीं था। घनत्व में आरंभिक भिन्नता से जो गुरुत्वाकर्षण बल है इनमें भी भिन्नता आई है और इसके परिणाम स्वरूप जो पदार्थ हैं इनका एकत्रण हुआ है। जैसा कि आप लोग जानते हैं, जब बिग बैंग की घटना आज से लगभग तेरह दशमलव सात अरब वर्ष पहले घटित हुई तो उस समय पदार्थ बिखर गए थे। तो उस समय ब्रह्मांड में ऊर्जा का ना ही पदार्थ का वितरण समान था और घनत्व में आरंभिक भिन्नता होने की वजह से जो गुरुत्वाकर्षण बल है उसमें भी भिन्नता आई है। इसकी वजह से क्या हुआ है कि पदार्थों का एकत्रण स्टार्ट हुआ है और यही एकत्रण जो है आकाश गंगाओं का विकास का आधार बना है। जैसे जैसे पदार्थ एकत्रित होने लगे हैं तो वैसे वैसे क्या आकाश गंगाओं का यहाँ से निर्माण का स्टार्टिंग हो गई है। एक आकाश गंगा के निर्माण की शुरुआत हाइड्रोजन गैस से बने विशाल बादल के संचयन से होती है। यहाँ पे प्रक्रिया बताई गई है कि आपकी जो आकाश गंगा है ये कैसे बनती है। तो आकाश गंगा के निर्माण की शुरुआत जो है हाइड्रोजन गैस से बने एक विशाल बादल के संचयन से होती है, जिसे निहारिका या नेबुला कहा जाता है। और क्रमशः इस बढ़ती हुई निहारिका में गैस के झुंड विकसित हुए और ये झुंड बढ़ते बढ़ते घने गैसीय पिंड बने, जिनसे लगभग पांच से लेकर छह अरब वर्ष पहले तारों का निर्माण हुआ। यानी कि ये जो आपकी निहारिका है इसमें गैस के झुंड फिर बाद में विकसित होने लगे हैं और ये झुंड जो है बढ़ते बढ़ते घने गैसीय पिंड के रूप लेने लगे हैं और इनसे लगभग पांच से लेकर छह अरब वर्ष पहले तारों का निर्माण हुआ है। एक आकाशगंगा असंख्य तारों का समूह होती है। चूंकि यहाँ पर आकाशगंगा में असंख्य तारे होते हैं और इन तारों की दूरी जो असंख्य होती है। तो देखिए, जैसा कि आप लोग जानते हैं, जो भी आकाशीय पिंड होते हैं इनके बीच की दूरी किलोमीटर में नहीं नापी जाती है, बल्कि इनके बीच की दूरी जो है प्रकाश वर्ष में नाप, मापी जाती है। तो जिसकी दूरी जो है हजारों प्रकाश वर्षों में मापी जाती है। तो यहाँ पर प्रकाश वर्ष एक यूनिट है जो जो कि दो ग्रहों या जो आपके अंतरिक्ष पिंड हैं उनके बीच की दूरी को मापती है। तो देखिए, प्रकाश वर्ष यहाँ पर क्या है, ये दूरी का माप है। दूरी का माप कैसे है उसके बारे में बताया गया है कि एक साल में प्रकाश जितनी दूरी तय करेगा वह एक प्रकाश वर्ष होगा। प्रकाश की गति जो है तीन लाख किलोमीटर पर सेकंड होती है और यह नौ दशमलव चार छह गुणा दस की घात बारह किलोमीटर के बराबर है। देखिए, जैसा कि आप लोग पढ़ चुके हैं कि पृथ्वी और सूर्य की जो औसत दूरी है वो चौदह करोड़ पचानवे लाख अट्ठानवे हजार किलोमीटर है। अगर इसको प्रकाश वर्ष में रिप्रेजेंट करें तो प्रकाश वर्ष के संदर्भ में यह प्रकाश वर्ष का केवल आठ दशमलव तीन एक एक मिनट है। ये प्रकाश वर्ष में अगर हम सूर्य और पृथ्वी के बीच की दूरी को देखें तो सूर्य और पृथ्वी के बीच की दूरी प्रकाश वर्ष के संदर्भ में केवल आठ दशमलव तीन एक एक मिनट है। अब यहाँ पर ग्रहों के निर्माण के बारे में बात की गई है। तो जैसा कि आप लोग क्लास सिक्स में पढ़ चुके हैं कि जो आपके तारे हैं और ग्रह हैं उनमें एक बहुत बड़ा अंतर है। तारों के पास स्वयं की ऊष्मा और प्रकाश होता है, जबकि ग्रहों के पास स्वयं का ऊष्मा और प्रकाश नहीं होता है। ग्रह जो होते हैं अपने किसी निकटवर्ती तारे पर ऊष्मा और प्रकाश के लिए निर्भर होते हैं। तो ये इन दोनों में बहुत बड़ा अंतर है।
तो यहाँ पर वही प्रक्रिया समझाई गई है कि ग्रहों का विकास कैसे हुआ है। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि जो आपके तारे हैं ये निहारिका के अंदर गैस के गुंथित झुंड हैं। फिर से मैं रिपीट कर दे रहा हूं कि जो आपका सबसे बाहर वाला इलाका है जिसको हम विस्तृत या विस्तारित पार्ट जो कहा जाता है उसको ब्रह्मांड बोलते हैं। और ब्रह्मांड जो है लाखों करोड़ों आकाशगंगाओं से मिलकर बना है। आकाशगंगाओं में लाखों करोड़ों तारे होते हैं। तो तारे जो हैं निहारिका के अंदर गैस के गुंथित झुंड हैं और इन गुंथित झुंडों में गुरुत्वाकर्षण बल से गैसीय बादल में क्रोड का निर्माण हुआ। देखिए यहाँ बताया गया है कि तारे क्या हैं, तारे जो आकाशगंगाओं के भीतर जो नेबुला होती है, आका जो आपके गैसों के बादल होते हैं, उन बादलों में तारे जो है यहाँ पर गैसों के गुंथित झुंड होते हैं और इन गुंथित झुंडों में गुरुत्वाकर्षण बल के प्रभाव की वजह से जो आपका गैसीय बादल है इसके बीच में क्रोड का निर्माण होता है। और इस गैसीय क्रोड के चारों तरफ गैस और धूल कणों की घूमती हुई एक तस्तरी, रोटेटिंग डिस्क ये विकसित हुई है। अगली अवस्था में जो गैसीय बादल है इसका संघनन आरंभ हुआ है। संघनन का मतलब क्या है कि गैसीय बादल जो था वो पहले गर्म था लेकिन बाद में ठंडा होने लगा है और क्रोड को ढकने वाला पदार्थ जो था छोटे गोलों के रूप में विकसित हुआ है। ये छोटे गोले ससंजन प्रक्रिया द्वारा, ससंजन का मतलब होता है कि जब अणु पास पास परस्पर पास पास आते हैं, यानी अणुओं के मध्य में पारस्परिक आकर्षण होता है, उस प्रक्रिया को ससंजन प्रक्रिया कहा जाता है। तो ये छोटे गोले जो है ससंजन प्रक्रिया द्वारा ग्रहाणुओं के रूप में विकसित हुए हैं। और बाद में क्या हुआ है, ग्रहाणुओं का संगठन हुआ है कि संगठन की क्रिया के द्वारा बड़े पिंड बनने शुरू हुए हैं और गुरुत्वाकर्षण बल के परिणाम स्वरूप ये आपस में जुड़ गए हैं। अंतिम अवस्था में इन अनेक छोटे ग्रहाणुओं के सहवर्धित होने पर कुछ बड़े पिंड ग्रहों के रूप में बने हैं। यानी यहाँ पर बताया गया कि जो आपके यहाँ पर आप क्या बने थे, यहाँ पर छोटे छोटे ग्रहाणु बने थे और ग्रहाणु जो है बाद में चलकर ये आपस में जुड़ गए हैं और ये ग्रहाणु जब जुड़ते चले गए हैं तो बड़े बड़े कुछ बड़े पिंड विकसित हुए हैं। तो ऐसे करके ग्रहों का निर्माण हुआ है। अब देखिए यहाँ पर हमारे सौरमंडल के बारे में बात की गई है। देखिए यहाँ पर सौरमंडल के बारे में बहुत ज़्यादा चीज़ें नहीं बताई गई हैं। क्लास सिक्स में फिर भी हमने बहुत सारी चीज़ें जानी थी, यहाँ पर कुछ कुछ चीज़ें यहाँ पे बताई गई हैं। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि सौरमंडल का निर्माण कैसे हुआ है, सौरमंडल का निर्माण भी निहारिका से हुआ है। तो निहारिका को सौरमंडल का जनक माना जाता है और इसके ध्वस्त होने और क्रोड के बनने की शुरुआत लगभग पाँच से लेकर पाँच दशमलव छह अरब वर्षों पहले हुई। यानी कहने का मतलब यह कि निहारिका का जो बनना, निहारिका का जो क्रोड बनना और इसके ध्वस्त होने की जो शुरुआत है आज से लगभग पाँच से लेकर पाँच दशमलव छह अरब वर्ष पहले इसकी स्टार्टिंग हुई है। और ग्रह जो है हमारे लगभग चार दशमलव छह से लेकर चार दशमलव पाँच छह अरब वर्ष पहले हमारे ग्रह बने हैं। हमारे सौरमंडल में सूर्य जो है तारा है। सूर्य जो है आठों ग्रहों के केंद्र में है, जैसा कि आप लोग जानते हैं सूर्य तारा है। इसके अलावा आठ ग्रह हैं, इनके उपग्रह हैं, लाखों छोटे पिंड हैं जैसे कि क्षुद्र ग्रह जिनको एस्टेरॉयड भी कहा जाता है, धूमकेतु हैं यानी गैसीय पिंड भी हैं और बृहद मात्रा में धूलकण और गैस भी मौजूद हैं। इन आठ ग्रहों में क्रम बताया गया है सूर्य से दूरी के आधार पर, बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, ठीक है, ये क्रम यहाँ पे बताया गया है। बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, यहाँ पर अरुण, वरुण, ये क्रम यहाँ पे बताया गया है। देखिए इन आठ ग्रहों में बुध, शुक्र, पृथ्वी और मंगल, ये चार जो ग्रह हैं इनको भीतरी ग्रह कहा जाता है, इनर प्लेनेट कहा जाता है, क्योंकि ये जो है सूर्य और क्षुद्र ग्रहों की पट्टी के बीच में स्थित है।
देखिए, जैसा कि आप लोग पढ़ चुके हैं कि मंगल और बृहस्पति के बीच में यहाँ पर एस्टेरॉयड बेल्ट पाई जाती है, क्षुद्र ग्रह पट्टी पाई जाती है। मैं आपसे फिर से गुजारिश करूंगा कि जिन लोगों ने क्लास सिक्स की ज्योग्राफी वाला वीडियो नहीं देखा है वो पहला वाला जो अध्याय एक है वो देख लें, जिससे कि आपको यहाँ पर और सारी चीज़ें और अच्छे से क्लियर हो जाएं। तो यहाँ पर वही चीज़ बताई गई है कि इन आठ ग्रहों में जो आपके चार ग्रह हैं आगे के, बुध, शुक्र, पृथ्वी और मंगल, ये भीतरी ग्रह कहलाते हैं क्योंकि ये सूर्य और क्षुद्र ग्रहों की पट्टी की पट्टी के बीच में स्थित हैं। और ये चार ग्रह जो हैं पार्थिव ग्रह भी कहला कहलाते हैं, पार्थिव ग्रह भी कहे जाते हैं, ये टेरेस्ट्रियल ग्रह भी कहा जाता है। इनका मतलब ये है कि ये ग्रह पृथ्वी की भांति सेलों और धातुओं से बने हैं और अपेक्षाकृत अधिक घनत्व वाले ग्रह हैं। यानी इन ग्रहों को पार्थिव ग्रह कहा जाता है। जो आपके इनर प्लेनेट्स हैं इनको पार्थिव ग्रह कहा जाता है। पार्थिव का मतलब है कि ये जो ग्रह हैं, चारों ग्रह जो हैं, ये पृथ्वी की भांति सेलों और धातुओं से बने हैं और इनका घनत्व अपेक्षाकृत अधिक है। और जो आपके अन्य चार ग्रह हैं जिनको बाहरी ग्रह कहा जाता है, जो अन्य चार आप जो ग्रह देख पा रहे हैं जिसमें बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण है, तो ये जो अन्य चार बाहरी ग्रह हैं ये आपके आउटर प्लेनेट या बाहरी ग्रह कहे जाते हैं। ठीक है, अन्य चार ग्रह जो हैं गैस से बने विशाल ग्रह हैं, तो इन्हें जोवियन ग्रह भी कहा जाता है। जोवियन का मतलब बृहस्पति जैसा, जोवियन का अर्थ है बृहस्पति की तरह। यानी इनमें से जो अधिकतर ग्रह हैं वो पार्थिव ग्रहों से विशाल हैं और ये ग्रह जो है हाइड्रोजन और हीलियम से बने सघन वायुमंडल वाले हैं। देखिए, यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह, जो आपके पार्थिव ग्रह हैं वो पृथ्वी की भांति चट्टानों और धातुओं से बने हैं, जबकि आपके जो जोवियन ग्रह हैं या बाहरी ग्रह हैं वो कैसे बने हैं, वो विशाल गैसों से बने हुए, विशाल गैसों के पिंड जैसे हैं। यानी ये हाइड्रोजन और हीलियम जैसे सघन वायुमंडल से बने हुए हैं। सभी ग्रहों का निर्माण जो है लगभग आज से चार दशमलव छह अरब वर्ष पहले एक ही समय में हुआ है। ये बात यहाँ पर ध्यान रखने योग्य है कि जो सारे आपके ग्रह हैं सौरमंडल के आठों ग्रह, ये लगभग एक ही समय में बने हैं। यहाँ पर नोट के रूप में कुछ चीजें बताई गई हैं। देखिए, जैसा कि आप लोग जानते हैं, जिस समय हम ज्योग्राफी पढ़ा करते थे तो हमें पढ़ाया गया था कि हमारे सौरमंडल में नौ ग्रह हैं। शायद आप में से भी कुछ ऐसे अभ्यर्थी होंगे जिन्होंने यही पढ़ा हो कि हमारे सौरमंडल में नौ ग्रह हैं, तो हमने भी उस समय नौ ग्रह पढ़े थे। लेकिन दो हज़ार छह में अंतर्राष्ट्रीय खगोलिकी संगठन की एक बैठक होती है, उस बैठक में जो आपका नौवां ग्रह था जिसको प्लूटो कहा जाता है, तो प्लूटो को बौने ग्रह का दर्जा दे दिया गया। तो ऐसे करके प्लूटो से ग्रह का दर्जा छीन लिया गया। तब से आपके सौरमंडल में मात्र आठ ग्रह माने गए हैं। अब देखिए, यहाँ पर पार्थिव और जोवियन ग्रहों में अंतर बताया गया है। देखिए, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, यहाँ पर आपके बुध, शुक्र, पृथ्वी और मंगल, ये जो चार ग्रह हैं ये पार्थिव ग्रह या फिर आंतरिक ग्रह बोले जाते हैं। और बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण, ये जो ग्रह हैं आपके, ये चार ग्रह आपके जो हैं ये बाह्य ग्रह या फिर जोवियन ग्रह बोले जाते हैं। देखिए, पार्थिव ग्रह जो आपके हैं ये जनक तारे यानी सूर्य के बहुत ज़्यादा समीप हैं, जहां पर अत्यधिक तापमान की वजह से जो गैसें हैं ये संघनित नहीं हो सकी हैं और घनीभूत भी नहीं हो सकी हैं। ठीक है, चूंकि जो आपके पार्थिव ग्रह हैं ये सूर्य के नज़दीक हैं और सूर्य के नज़दीक होने की वजह से यहाँ पर सूर्य की ऊष्मा भी अच्छी खासी मिलती है, तो सूर्य के अत्यधिक तापमान की वजह से जो पार्थिव ग्रहों की गैसें थीं वो यहाँ पर संघनित नहीं हो पाई और न ही यहाँ पर घनीभूत हो पाई। जबकि जोवियन ग्रह जो हैं ये सूर्य से दूरी पर हैं, तो सूर्य से दूरी होने की वजह से यहाँ पर सूर्य का प्रकाश भी उतना ज़्यादा नहीं मिल पाता है, तो तापमान भी यहाँ पर उतना ज़्यादा नहीं रहता है। तो यही कारण है कि यहाँ की गैसें कम तापमान के चलते यहाँ की गैसें जो है यहाँ पर संघनित हो गई और घनीभूत हो गई।
सौर वायु सूर्य के नजदीक ज़्यादा शक्तिशाली थी, अतः पार्थिव ग्रहों से ज़्यादा मात्रा में गैस और धूलकण उड़ा ले गई। यानी जो आपके पार्थिव ग्रह हैं ये सूर्य के नज़दीक हैं और सूर्य के नज़दीक होने की वजह से यहाँ पर जो चलने वाली सौर वायु है, इस सौर वायु की वजह से इन पार्थिव ग्रहों की जो अतिरिक्त गैस और धूलकण थी इसे ये उड़ा ले गई। जबकि जो आपके जोवियन ग्रह हैं, तो जोवियन ग्रह इससे दूरी पर हैं, तो जोवियन ग्रह दूरी पर होने की वजह से जो सौर पवन थी वो वहां तक नहीं पहुंच पाई। इस सौर पवन इतनी शक्तिशाली न होने की वजह से जोवियन ग्रहों से गैसों को नहीं हटा पाई। देखिए पार्थिव ग्रहों के छोटे होने से इनकी जो गुरुत्वाकर्षण शक्ति है ये भी कम रही है, जिसके परिणामस्वरूप इनसे निकली हुई गैस इन पर रुकी नहीं रह सकी। देखिए यहाँ पर दो मेन कारण हैं। दो मेन कारण क्या क्या हैं? जिस समय ये ग्रह ग्रह बने हैं आपके, उस समय लगभग सभी ग्रहों पर गैसें और धूल के कण मौजूद थे। अब चूंकि ये चार चार जो आपके ग्रह हैं ये पार्थिव या फिर आंतरिक ग्रह हैं, ये सूर्य के नजदीक थे, तो सूर्य के नजदीक होने की वजह से यहाँ पर तापमान भी अच्छा खासा मिल रहा था, सौर पवन भी यहाँ पर चल रही थी, तो सौर पवन और तापमान के प्रभाव की वजह से इन ग्रहों की जो गैसें थी वो बाहर उड़ गईं। दूसरा रीजन यहाँ पर यह भी था कि आकार में ये ग्रह छोटे थे, तो छोटे होने की वजह से यहाँ का जो गुरुत्वाकर्षण बल था वो भी कम था। तो गुरुत्वाकर्षण बल अगर कम होगा तो क्या होगा, इनकी गैसें इनके वायुमंडल में नहीं रुक पाएंगी। तो यही कारण था कि यहाँ की जो गैसें थी वो बाहर अंतरिक्ष में निकल गईं। जबकि जो आपके जोवियन ग्रह हैं, जोवियन ग्रह आकार में बड़े हैं, दूसरी बात सूर्य से दूरी पर भी हैं, तो सूर्य से दूरी होने की वजह से जो सौर पवन थी उसका प्रभाव इतना ज़्यादा जोवियन ग्रहों पर नहीं पड़ा। दूसरी बात यहाँ पर यह थी कि जोवियन ग्रहों ग्रहों का जो गुरुत्वाकर्षण बल था वो इन ग्रहों की तुलना में ज़्यादा था, तो इसी वजह से जोवियन ग्रहों की गैसें जो थी वो यहीं पर संघनित होकर घनीभूत हो गईं। अब देखिए चंद्रमा के बारे में बात की गई है, तो जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं कि चंद्रमा हमारी पृथ्वी का एकमात्र प्राकृतिक उपग्रह है। और देखिए चंद्रमा के निर्माण को लेकर भी बहुत सारे वैज्ञानिकों ने अपने अपने तर्क, अपने अपने सिद्धांत प्रस्तुत किए हैं। तो यहाँ पर इसी क्रम में एक सिद्धांत बताया गया है कि सन अठारह सौ अड़तीस ईस्वी में सर जॉर्ज डार्विन ने यह सुझाया कि प्रारंभ में पृथ्वी और चंद्रमा जो थे ये तेजी से घूमते हुए एक ही पिंड थे। देखिए सर जॉर्ज डार्विन ने ये बात कही कि स्टार्टिंग में जो आपका पृथ्वी और चंद्रमा है ये दोनों अलग अलग नहीं थे, बल्कि पूरा एक ही पिंड था। और यह पूरा पिंड जो था डंबल की आकृति में परिवर्तित हुआ और एंड में टूट गया। डंबल आप जानते होंगे बीच में से डंबल पतला होता है और किनारों पर ये मोटा होता है। अगर आप जिम वगैरह गए हों, किसी को कसरत करते हुए देखा हो तो आपने देखा होगा डंबल कैसा होता है, डंबल बीच में पतला होता है, साइड पर ये मोटा होता है। तो इनका कहना यह था कि ये पूरा का पूरा एक पिंड था, इसका बाद में क्या हुआ, ये डंबल के आकार में कन्वर्ट हो गया, यानी बीच में से ये पतला होता गया और साइड पे मोटा होता गया और एंड में ये टूट गया। और इनके अनुसार चंद्रमा का निर्माण उसी पदार्थ से हुआ है जहां आज प्रशांत महासागर एक गर्त के रूप में मौजूद है। यानी इनका मानना यह है कि जो आज आप प्रशांत महासागर को एक गड्ढे के रूप में देखते हैं ये वही पदार्थ है जो कि चंद्रमा में चला गया है, ऐसा इनका मानना था। हालांकि इनकी थ्योरी को बहुत ज़्यादा वरीयता नहीं मिली, इनकी थ्योरी को खारिज कर दिया गया। वर्तमान समय के जो वैज्ञानिक हैं इनमें से किसी भी थ्योरी को एक्सेप्ट नहीं करते हैं। वर्तमान समय के वैज्ञानिकों के अनुसार पृथ्वी के उपग्रह के रूप में चंद्रमा की जो उत्पत्ति है एक बड़े टकराव का नतीजा है। यानी कि वर्तमान वैज्ञानिकों का जो मानना है उनका मानना यह है कि पृथ्वी के उपग्रह के रूप में चंद्रमा की उत्पत्ति हुई है एक बड़े टकराव की वजह से हुई है, जिसे इन्होंने the big splat का नाम दिया है।
देखिए, पृथ्वी के बनने के कुछ समय के बाद ही मंगल ग्रह के आकार से भी तीन गुना बड़ा एक पिंड जो था पृथ्वी से टकराया था। यानी कि ये जो वर्तमान के वैज्ञानिक ये बात कहते हैं कि जिस समय पृथ्वी बनी है उसके कुछ समय के बाद क्या है, उसके कुछ समय के बाद ही मंगल ग्रह के आकार से भी तीन गुना बड़ा एक पिंड जो था वो पृथ्वी से आके टकराया और इस टकराव से पृथ्वी का एक हिस्सा जो था वो टूटकर अंतरिक्ष में बिखर गया और टकराव से अलग हुआ ये पदार्थ जो था पृथ्वी के कक्ष में घूमने लगा है और यही जो है आज का चंद्रमा बन गया है। और ये जो घटना आप लोग देख रहे हैं, the big splat वाली जो घटना है, यानी चंद्रमा की जो उत्पत्ति है, लगभग आज से चार दशमलव चार चार अरब वर्ष पहले हुई थी, ऐसा वैज्ञानिकों का मानना है। अब बात कर लेते हैं पृथ्वी के उद्भव की, यानी पृथ्वी का उद्भव कैसे हुआ, पृथ्वी पर जीवन का आरंभ कैसे हुआ, वो सब प्रक्रिया यहाँ पे बताई गई है। देखिए, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि प्रारंभ में पृथ्वी पर कोई जीवन नहीं था। प्रारंभ में पृथ्वी चट्टानी, गर्म और एक वीरान ग्रह थी जिसका वायुमंडल बहुत ज़्यादा विरल था और ये वायुमंडल जो था स्टार्टिंग में वो हाइड्रोजन और हीलियम से बना था। आज से चार सौ साठ करोड़ साल पहले, चार सौ साठ करोड़ साल का मतलब चार दशमलव छह अरब वर्ष पहले इस ग्रह पर जीवन का विकास स्टार्ट हुआ। देखिए, पृथ्वी की संरचना कैसी है, परतदार है। परतदार का मतलब जानते हैं कि परत के रूप में है। वायुमंडल से लेकर आपकी जो धरती में भी परतें पाई जाती हैं। तो पृथ्वी की जो संरचना है परतदार है। वायुमंडल के बाहरी छोर से पृथ्वी के क्रोड तक जो पदार्थ हैं वो एक समान नहीं है। यानी जो आपका वायुमंडल है, वायुमंडल से लेकर पृथ्वी का जो क्रोड है, आंतरिक क्रोड है, यहाँ तक जो पदार्थ है वो एक समान नहीं है। और इसमें वायुमंडलीय पदार्थ का जो घनत्व है वो सबसे कम है। यानी पृथ्वी पर वायुमंडलीय पदार्थ का जो घनत्व है ये सबसे कम है। देखिए, सबसे पहले बात करते हैं पृथ्वी के स्थलमंडल की, कि पृथ्वी के स्थलमंडल का विकास कैसे हुआ। जो आप स्थलमंडल देख रहे हैं इसका विकास कैसे हुआ, इसके बारे में बात करते हैं। देखिए, पृथ्वी की उत्पत्ति के दौरान या उत्पत्ति के तुरंत बाद जब पदार्थ गुरुत्व बल की वजह से संहत हो रहा था, ये गुरुत्व बल की वजह से पदार्थ जो था ये पास पास जब आ रहा था, जुड़ रहा था, तो आपसी टकराहट और घर्षण से क्या है, अत्यधिक ऊष्मा उत्पन्न हुई है और ये क्रिया जो है आगे भी जारी रही है। तो जो ऊष्मा उत्पन्न हुई है उससे क्या हुआ है, उससे पदार्थ का ताप बढ़ने लगा है। ताप बढ़ने की वजह से पदार्थ जो था वो पिघलने या फिर गलने लगा था। अधिक ताप की वजह से पृथ्वी जो थी वो आंशिक रूप से द्रव अवस्था में रह गई थी और तापमान की अधिकता की वजह से हल्के और भारी घनत्व वाले जो पदार्थ थे इनके घनत्व के अंतर की वजह से ये दोनों अलग होना स्टार्ट हो गए हैं। देखिए, जब तापमान बहुत ज़्यादा बढ़ गया है तो क्या हुआ है, जो हल्के और भारी घनत्व वाले जो पदार्थ थे इनके घनत्व में भी अंतर होने की वजह से पदार्थ अलग अलग होने लगे हैं। और अगल और इसी अलगाव के चक्कर में जो भारी पदार्थ थे जैसे लोहा है, निकल वगैरह है, ये पृथ्वी के क्रोड में, पृथ्वी के केंद्र में चले गए हैं और हल्के पदार्थ जो थे वो पृथ्वी की सतह पर या ऊपरी भाग की तरफ आ गए हैं। यानी कहने का मतलब ये था कि जिस समय डिफ्रेंसिएशन हो रहा था, जिस समय यहाँ पर हल्के और भारी पदार्थ जो थे तरल होने की वजह से, गर्म होने की वजह से ये पृथक हो रहे थे, तो उस, उस पृथक होने के क्रम में जो भारी पदार्थ थे वो भारी पदार्थ तो पृथ्वी के क्रोड में चले गए और हल्के पदार्थ जो थे वो परपटी की तरफ आ गए।
समय के साथ साथ ये और ठंडे हुए और ठोस रूप में परिवर्तित होकर ये छोटे आकार के हो गए। अंतोगत्वा या पृथ्वी की भूपर्पटी के रूप में विकसित हो गए। यहाँ पे वही चीज बताई गई है कि हल्के और भारी घनत्व वाले पदार्थों के पृथक होने की इस प्रक्रिया को विभेदन कहा जाता है, यानी ये विभेदन की प्रक्रिया का पहला चरण है। अब देखिए विभेदन की प्रक्रिया का दूसरा चरण कब होता है? ये होता है चंद्रमा की उत्पत्ति के दौरान। जिस समय चंद्रमा की उत्पत्ति होती है तो जैसा कि आप लोग जानते हैं चंद्रमा की उत्पत्ति कैसे हुई है, एक बड़े इंपैक्ट की वजह से हुई है, एक बड़े पिंड की टकराने की वजह से हुई है। तो चंद्रमा की उत्पत्ति के दौरान भीषण संघर्ष के कारण, यानी एक बड़ा पिंड जब टकराया है तो उस वजह से पृथ्वी का तापमान पुनः फिर से बढ़ा है और फिर से ऊर्जा उत्पन्न हुई है। तो ये जो था ये विभेदन का दूसरा चरण था। देखिए विभेदन का पृथ्वी पर पहला चरण तो पृथ्वी जब बनी है उसके दौरान ही हुआ है, और दूसरा चरण कब बना है? ये दूसरा चरण जो है चंद्रमा की जिस समय उत्पत्ति हुई है उस समय हुआ है। और विभेदन की इस प्रक्रिया के द्वारा पृथ्वी का पदार्थ जो था अनेक परतों में अलग हो गया है। पृथ्वी के धरातल से क्रोड तक कई परतें पाई जाती हैं, जैसा कि हम आगामी चैप्टरों में पढ़ेंगे, अभी हम हल्का सा जान लेते हैं। पृथ्वी की जो सबसे ऊपरी परत है इसको परपटी या फिर क्रस्ट कहा जाता है। क्रस्ट के नीचे प्रवार या फिर मेंटल होता है। इसके नीचे फिर आपका जो है क्रोड आ जाता है। क्रोड को भी दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, बाह्य क्रोड और आंतरिक क्रोड। तो पृथ्वी के ऊपरी भाग से आंतरिक भाग तक पदार्थ का घनत्व जो है बढ़ता है। जैसे जैसे पृथ्वी के क्रोड की तरफ हम जाते हैं तो पदार्थ का घनत्व जो है बढ़ता जाता है। ये बात यहाँ पर बताई गई है। इसके बाद है पृथ्वी के वायुमंडल और जलमंडल का विकास। देखिए जैसा कि आप लोग जानते हैं पृथ्वी के वायुमंडल की जो वर्तमान संरचना है इसमें नाइट्रोजन और ऑक्सीजन का प्रमुख योगदान है। वर्तमान समय में हमारे वायुमंडल में अठहत्तर फीसद नाइट्रोजन है और लगभग इक्कीस फीसद जो है आपकी ऑक्सीजन गैस मौजूद है। देखिए वर्तमान में जो आपका वायुमंडल आप लोग देखते हैं उसके विकास की तीन अवस्थाएं यहाँ बताई गई हैं। पहली अवस्था में क्या था, जिस समय जैसा कि आप लोग जानते हैं जिस समय पृथ्वी बनी थी उस समय पृथ्वी पर क्या था, गैसें बहुत ज्यादा थी। तो इसकी पहली अवस्था में क्या होता है, आदिकालिक जो वायुमंडलीय गैसें थी उनका ह्रास हुआ है। जैसा कि हमने बताया था कि पृथ्वी हमारी आंतरिक ग्रहों में आती है और सूर्य के समीप भी है। तो सूर्य के समीप होने की वजह से यहाँ पर क्या था, जो सौर पवन था या सूर्य के तापमान का बहुत ज्यादा प्रभाव पड़ा। इसकी वजह से जो पृथ्वी पर मौजूद जो अतिरिक्त गैसें थी उन सौर पवन की वजह से बाहर निकल गईं। तो प्रारंभिक वायुमंडल जिसमें हाइड्रोजन और हीलियम की अधिकता थी, इस सौर पवन की वजह से पृथ्वी से दूर हो गई। सेकंड अवस्था में क्या होता है, दूसरी अवस्था में पृथ्वी के भीतर से निकली भाप और जलवाष्प ने वायुमंडल के विकास में सहयोग किया। देखिए धीरे धीरे करके क्या हुआ, समय के साथ साथ पृथ्वी ठंडी होने लगी। तो जिस समय पृथ्वी ठंडी हो रही थी तो पृथ्वी के भीतर से भाप निकली, जलवाष्प निकली, तो इसने वायुमंडल के विकास में सहयोग किया, यानी ये वायुमंडल के विकास की पहली अवस्था थी। यहीं पर वायुमंडल का विकास हुआ है, यानी कि जो दूसरी अवस्था आप लोग देख रहे हैं इस दूसरी अवस्था में ही वायुमंडल का विकास हुआ है। अंत में वायुमंडल की संरचना को जैवमंडल के प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया ने संशोधित किया है। एंड में क्या है, जो आप लोग आज वर्तमान में गैसों का रेशियो देख रहे हैं कि नाइट्रोजन अठहत्तर परसेंट है, ऑक्सीजन इक्कीस परसेंट है, ये जो रेशियो आप देख रहे हैं ये ये रेशियो जो है प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया के द्वारा मेंटेन हुआ है। तो अंत में वायुमंडल की संरचना को जैवमंडल की जो प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया है यानी फोटोसिंथेसिस प्रक्रिया है इसने संशोधित किया है।
अब देखिए यहाँ पर महासागरों के बारे में बताया गया कि महासागर कैसे बने हैं। तो देखिए लगातार ज्वालामुखी विस्फोट से वायुमंडल में जलवाष्प और गैस बढ़ने लगी है और पृथ्वी के ठंडा होने के साथ साथ जलवाष्प का संघनन भी स्टार्ट हो गया है। जैसे जैसे पृथ्वी गर्म से ठंडी होने लगी वैसे वैसे जलवाष्प का संघनन स्टार्ट हो गया। वायुमंडल में उपस्थित कार्बन डाइऑक्साइड के वर्षा के पानी में घुलने से तापमान में बहुत ज़्यादा गिरावट आई है और फलस्वरूप जो संघनन की प्रक्रिया है वो बहुत तेजी से हुई है और अत्यधिक वर्षा भी हुई है। पृथ्वी के धरातल पर वर्षा का जल जो था वो गर्तों में या गड्ढों में लगातार इकट्ठा होने लगा और इसी जल से महासागर बन गए हैं। देखिए पृथ्वी पर अवस्थित महासागर जो हैं ये पृथ्वी की उत्पत्ति से लगभग पचास करोड़ सालों के अंतर्गत बने हैं। यानी कहने का मतलब ये है कि पृथ्वी का निर्माण कब हुआ है? आज से चार दशमलव छह अरब वर्ष पहले या चार सौ साठ करोड़ साल पहले हुआ है। तो महासागर लगभग आज से जो है चार सौ करोड़ साल पहले बने हैं। लगभग तीन सौ अस्सी करोड़ साल पहले पृथ्वी पर जीवन का विकास आरंभ हुआ है। लगभग ढाई सौ से तीन सौ करोड़ साल पहले प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया विकसित हुई है। प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया के द्वारा ऑक्सीजन में बढ़ोतरी महासागरों की देन है। धीरे धीरे महासागर जो थे ऑक्सीजन से संतृप्त हो गए, यानी धीरे धीरे करके महासागरों में ऑक्सीजन परिपूर्ण हो गई और वायुमंडल में ऑक्सीजन की मात्रा दो सौ करोड़ वर्ष पहले पूर्ण रूप से भर गई। यानी आज जो हम लोग जीने योग्य ऑक्सीजन वायुमंडल से ग्रहण कर रहे हैं, जो इक्कीस फीसद लगभग ऑक्सीजन है, वो आज से लगभग दो सौ करोड़ साल पहले वायुमंडल में पूरी हो गई थी। अब देखिए पृथ्वी की विकास का अंतिम चरण जो है ये पृथ्वी पर जीवन की उत्पत्ति से संबंधित है। तो पृथ्वी की उत्पत्ति का जो अंतिम चरण है ये जीवन की उत्पत्ति और इसके विकास से संबंधित है। जो आपके वर्तमान वैज्ञानिक हैं वो जीवन की उत्पत्ति को एक तरह की रासायनिक प्रक्रिया बताते हैं। इनके अनुसार पहले जो थे जटिल जैव कार्बनिक अणु बने हैं और बाद में इनका समूहन हुआ है, और यह समूहन अपने आप में ऐसा था कि यह अपने आप को दोहराता था और निर्जीव पदार्थ को जीवित तत्व में परिवर्तित यह समूहन कर सका है। तो ऐसे करके पृथ्वी पर जीवन का आरंभ हुआ है। जैसे यहाँ पर एक उदाहरण दिया गया है कि आज से लगभग तीन सौ करोड़ साल पुरानी जो आपकी भूगर्भिक शैलों में जो शैवाल पाई गई हैं वो शैवाल की संरचना आज की शैवाल से मिलती जुलती है। ये यहाँ पर एक उदाहरण दिया गया है। देखिए अब यहाँ पर भूवैज्ञानिक काल मापक्रम का टेबल दिया गया है और ये टेबल जो है ये मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यानी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इस टेबल से अक्सर यूपीएससी परीक्षा में और स्टेट पीसीएस परीक्षा में प्रश्न पूछे जाते हैं और पूछे भी गए हैं। अगर आप प्रीवियस ईयर के पेपर उठाकर देखें तो आप पाएंगे इससे बहुत सारे प्रश्न पूछे गए हैं। जो आपका भूवैज्ञानिक काल मापक्रम है, यहाँ पर जो आपका काल है, कालखंड को इकाइयों में डिवाइड किया गया है। तो यहाँ पर कालखंड की जो सबसे बड़ी यूनिट है वो है ईयान। ईयान के बाद फिर आपकी फिर आ जाता है महाकल्प, महाकल्प के बाद फिर आपका आ जाता है कल्प, कल्प के बाद फिर आपका आ जाता है युग, और युग के बाद फिर आपका आ जाता है आयु या फिर आधुनिक वर्ष पहले।
तो आपको ये सीक्वेंस याद रखना है कि यहाँ पर जो काल मापक्रम का सबसे बड़ा जो इकाई है वो ईयान है। ईयान के बाद फिर आपका महाकल्प है, महाकल्प के बाद फिर आपका कल्प है, कल्प के बाद फिर आपका युग है और फिर आपका आ जाता है आधुनिक वर्ष, क्योंकि ये प्रश्न भी यूपीएससी परीक्षा में पूछा गया है। अब देखिए इस टेबल को पढ़ना कैसे, तैयार कैसे करना है, वो तरीका मैं आपको बता रहा हूं। इस टेबल को आपको सबसे नीचे से देखना है। जिस समय बिग बैंग की घटना हुई है उस समय से इस टेबल को पढ़ना स्टार्ट करना है। तो जैसा कि आप यहां पर देख पा रहे हैं, ईयान वाले सेक्शन में सबसे नीचे बिग बैंग की घटना का जिक्र किया गया है, उसके बाद फिर सुपरनोवा है, फिर तारों की उत्पत्ति है। फिर यहां पर जो आपका महाकल्प वाला सेक्शन है, इरा वाला सेक्शन है, इस इरा वाले सेक्शन में जो है पांच अरब से लेकर तेरह दशमलव सात अरब वर्ष पहले की तिथि दी गई है। तो देख पा रहे हैं आप बिग बैंग की घटना कब घटित हुई है, ये घटना तेरह दशमलव सात अरब वर्ष पहले घटित हुई है। सुपरनोवा बारह अरब वर्ष पहले घटित हुई है। तो देखिए यहाँ पर बिग बैंग और सुपरनोवा की जो घटना है ये ब्रह्मांड की उत्पत्ति की घटना है। तारों की उत्पत्ति कब हुई है? तारों की उत्पत्ति जो हुई है पांच अरब वर्ष पहले हुई है और इसी समय हमारा लगभग सूर्य बना है। इसके बाद फिर आपका ईयान सेक्शन में आप देख पा रहे हैं, ईयान में फिर से तीन टाइप हैं, तीन यहाँ पर खंड दिए गए, हेडियन, आद्य महाकल्प और प्रागजीव। फिर आपका यहाँ पर इसमें महाकल्प में आ जाता है प्री कैम्ब्रियन से लेकर सत्तावन करोड़ से लेकर चार अरब अस्सी करोड़ वर्ष पहले की यहाँ पर घटनाक्रम इसमें दिया गया है। तो यहाँ पर सबसे पहले आप देखेंगे जो आपका हेडियन खंड है, देखिए हेडियन खंड कहाँ से कहाँ तक है, जैसा कि मैंने यहाँ पर लाइन खींच दी है, ये खंड तीन दशमलव आठ अरब से लेकर चार दशमलव आठ अरब वर्ष पहले तक है। तो यहाँ पर सबसे नीचे आप देख पा रहे हैं चार दशमलव आठ अरब वर्ष पहले क्या हुआ था, महासागरों और वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड गैस की अधिकता थी। तीन दशमलव आठ अरब वर्ष पहले महाद्वीप और महासागरों का निर्माण हुआ है। इसका फिर आपका आ जाता है आद्य महाकल्प, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं टेबल मैंने थोड़ा सा लाइन यहाँ पर खंड खींच दिया है। तो आद्य महाकल्प वाला जो एज देख रहे हैं ढाई अरब से लेकर तीन दशमलव आठ अरब वर्ष पहले है। तो जो आपका ब्लू ग्रीन शैवाल है या फिर एक कोशीय जीवाणु है, ये आपका आद्य महाकल्प में ही बना था। ये देखिए इंपॉर्टेंट है, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, जो आपका ब्लू ग्रीन शैवाल है या फिर एक कोशी जीवाणु की उत्पत्ति जो हुई है ये आद्य महाकल्प में ही हुई है, या फिर इसको कह सकते हैं प्री कैम्ब्रियन एज में इसकी उत्पत्ति हुई है, ये आपको ध्यान देना है। फिर आपका प्रागजीव में आ जाते हैं। तो देखिए प्रागजीव वाला जो पीरियड है ये सत्तावन करोड़ से लेकर दो अरब पचास करोड़ वर्ष पहले का पीरियड है। तो इस प्रागजीव वाले पीरियड में कई जोड़ों कई जोड़े वाले जीव उत्पन्न हुए हैं। इसके बाद फिर आपके आगे बढ़ते हैं, इसके बाद फिर आपका आ जाता है पुराजीव वाला अवधि आ जाती है। महाकल्प में फिर आपकी पुराजीव वाली अवधि आ जाती है। तो पुराजीव वाली अवधि जो है चौबीस दशमलव पांच करोड़ वर्ष से लेकर सत्तावन करोड़ वर्ष पहले की है। इसमें फिर से जो आपका जो कल्प वाला खंड है, यानी कि जो आपका पीरियड वाला खंड है, इसको डिवाइड किया गया है Cambrian, Ordovician, Silurian, Devonian, Carboniferous, Permian, इसको फिर से डिवाइड किया गया है। जो कैम्ब्रियन कालखंड है, या कैम्ब्रियन कालखंड है, जो कैम्ब्रियन आपका कल्प है, इसकी एज कब से कब तक है, पचास दशमलव पांच से लेकर सत्तावन करोड़ वर्ष पहले है। तो इस समय स्थल पर कोई जीवन नहीं था, केवल जल में बिना रीढ़ की हड्डी वाले जीव रहते थे। फिर इसके बाद फिर आपका है ऑर्डोविसियन। देखिए ऑर्डोविसियन में पहली बार आज से ये ऑर्डोविसियन का कालखंड दिया गया कब से कब तक है, तैंतालीस दशमलव आठ से लेकर पचास दशमलव पांच करोड़ वर्ष पहले है। तो यहाँ पर पहली बार मछली आई है। देखिए ये भी काफी इंपॉर्टेंट है कि पहली बार मछली जो है पृथ्वी पर पहली बार मछली का उद्भव किस कालखंड में हुआ है, यह ऑर्डोविसियन कल्प में हुआ है।
इसका फिर आपका जाता है प्रवाल विधि या फिर सिलिरियन। इसकी अवधि कब से कब तक है? चालीस दशमलव आठ करोड़ से लेकर तैंतालीस दशमलव आठ करोड़ है। इसमें पहली बार स्थल पर जीवन के पहली बार चिन्ह देखने को मिलेंगे, पौधे देखने को मिले हैं, यानी कि स्थल पर पहली बार पौधे जो है सिलिरियन कालखंड में देखने को मिलते हैं। फिर आपका जाता है डेवोनियन। डेवोनियन की अवधि कब से कब तक है? छत्तीस से लेकर चालीस दशमलव आठ करोड़ वर्ष पहले है। यहां पर आप देखेंगे स्थल और जल दोनों पर रहने वाले आपको जीव इस काल में देखने को मिलते हैं। फिर आपका आ जाता है कार्बोनिफेरस। कार्बोनिफेरस की जो एज है वो अट्ठाईस दशमलव छह से लेकर छत्तीस करोड़ वर्ष पहले है। तो यहां पर पहले रेंगने वाले जंतु और रीढ़ की हड्डी वाले पहले जीव, देखिए कार्बोनिफेरस काल में आपको जो है रीढ़ की हड्डी वाले पहले जीव देखने को मिलते हैं। तो ये आपको पता होना चाहिए कि रीढ़ की हड्डी वाले पहले जीव पृथ्वी पर कब इनका उदय हुआ है, ये हुआ कार्बोनिफेरस काल में, ये आपको पता होना चाहिए। कार्बोनिफेरस के बाद फिर आपका आ जाता है पर्मियन। देखिए पर्मियन जो आपका कल्प है ये चौबीस दशमलव पांच करोड़ से लेकर अट्ठाईस दशमलव छह करोड़ वर्ष पहले है। तो यहाँ पर रेंगने वाले जीवों की अधिकता हो गई है, जल और स्थलचर पर जो रेंगने वाले जीव है उनकी अधिकता हो गई है। तो यहाँ पर कुछ कुछ जो इंपॉर्टेंट चीजें मैं बताते जा रहा हूँ, जैसे कि आपका जो पहले रेंगने वाले जंतु, रीढ़ की हड्डी वाले जो पहले जीव हैं वो कार्बोनिफेरस काल में उदय हुए हैं। फिर इसके बाद आपका आ जाता है मध्यजीवी, यानी ये आप फिर इसके बाद जो कालखंड आ जाता है मध्यजीवी मेसोजोइक आ जाता है। मेसोजोइक जो आपका जो आपका मेसोजोइक इरा है इसकी अवधि साढ़े छह करोड़ से लेकर चौबीस दशमलव पांच करोड़ वर्ष पहले है और इसी समय स्तनपाइयों का जन्म होता है। तो इसमें भी आप देख पा रहे हो नीचे से, इसमें ट्रायासिक है, ट्रायासिक की अवधि बीस दशमलव आठ से लेकर चौबीस दशमलव पांच करोड़ वर्ष पहले है। तो यहाँ पर मेंढक और समुद्री कछुआ का जन्म होता है। और इसमें जो मध्यजीवी वाला जो आपका महाकल्प है, मध्यजीवी महाकल्प में जो आपका जुरासिक इसका जो कल्प है, इस जुरासिक पीरियड में पृथ्वी पर डायनासोर का युग रहा है। तो पृथ्वी पर डायनासोर का जो युग है वो चौदह दशमलव चार करोड़ से लेकर बीस दशमलव आठ करोड़ वर्ष पहले रहा है। ये भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि पृथ्वी पर डायनासोर युग कब रहा था। ये मेसोजोइक पीरियड के जुरासिक जो कल्प है उस समय में ये डायनासोर पीरियड रहा है। इसके बाद फिर आपका आ जाता है क्रिटेशियस पीरियड। देखिए क्रिटेशियस पीरियड जो है आपका इसमें साढ़े छह करोड़ से लेकर चौदह दशमलव चार करोड़ वर्ष पहले है। इस समय हमारे पृथ्वी से डायनासोर विलुप्त हो गए हैं। ये भी पूछा जाता है, देखिए जुरासिक और क्रिटेशियस के बारे में पूछा जाता है कि किस कालखंड में आके, किस क्रम में आके हमारे पृथ्वी से डायनासोर विलुप्त हो गए, तो क्रिटेशियस काल में आके हमारे पृथ्वी से डायनासोर विलुप्त हो गए हैं। इसके फिर आपका आ जाता है तृतीय कल्प, टर्शियरी पीरियड आ जाता है। यानी इधर आपका सेनोजोइक पीरियड में भी दो आ जाते हैं नवजीवन में, नवजीवन यानी कि आज से लेकर साढ़े छह करोड़ वर्ष पहले तक जो आपका नवजीवन नवजीवन महाकल्प है, और इसमें भी दो कल्प हैं, तृतीय कल्प है और चतुर्थ कल्प है। तृतीय कल्प में भी आप देखेंगे पुरानूतन है, पुरानूतन जो है आपका पांच दशमलव सात करोड़ वर्ष से लेकर साढ़े छह करोड़ वर्ष पहले है। इसमें छोटे स्तनपायी, चूहे आदि उत्पन्न हुए हैं। आदि नूतन तीन दशमलव सात करोड़ से लेकर पांच दशमलव आठ करोड़, इसमें खरगोश ये सब उत्पन्न हुए हैं। अधिनूतन जो है दो दशमलव चार करोड़ से लेकर तीन दशमलव सात करोड़ वर्ष पहले है। इसमें मनुष्य मिलता जुलता वनमानुष बना पैदा हुआ है। देखिए यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट है, ये भी पूछा जाता है कि किस पीरियड में मानव से मिलता जुलता जो जानवर था पृथ्वी पर उद्भव हुआ था, ये अधिनूतन काल में उद्भव हुआ था। तो अधिनूतन काल की जो अवधि है वो दो दशमलव चार करोड़ से लेकर तीन दशमलव सात करोड़ वर्ष पहले है।
देखिए अल्प नूतन काल में आके वन मानुष का उद्भव हुआ है, यानी पचास लाख से लेकर दो दशमलव चार करोड़ वर्ष पहले जो आपका वन मानुष है या फूल वाले पौधे और वृक्ष हैं ये उद्भव हुए हैं। जो आपका अति नूतन काल है, अति नूतन काल, तो अति नूतन काल में यानी कि इसकी अवधि है बीस लाख से लेकर पचास साल के बीच में। इसमें आरंभिक जो मनुष्य आप जो देख रहे हैं, आज का जो वर्तमान का मनुष्य देख रहे हैं, उसके पूर्वज आए थे। फिर जो आपका चतुर्थ कल्प है, क्वाटरनरी पीरियड है, इसमें जो अत्यंत नूतन काल है दस हजार से लेकर बीस लाख वर्ष पहले, यहां पर होमोसेपियंस का उद्भव हुआ है। यहां पर ध्यान देने वाली बात यह है कि जो आपका क्वाटरनरी का जो आपका अत्यंत नूतन वाला पीरियड है, अत्यंत नूतन वाला जो युग है, वहां पर आपका आदि मानव का उद्भव हुआ है। और फिर इसी में चतुर्थ कल्प में जो अभिनव वाला काल है, अभिनव वाला युग है, इसमें आपका जीरो से लेकर दस हजार के बीच में आधुनिक मानव इसका प्रादुर्भाव हुआ है। तो ऐसे करके इसको तैयार करना है। देखिए इसको पूरा का पूरा रटना नहीं है, लेकिन यहाँ जहां पर इंपॉर्टेंट है, जैसे मानव का उद्भव कहां पर हुआ है, रेंगने वाले जंतु कब आए हैं, ऐसे जानवर जिनके अंदर रीढ़ की हड्डी थी वो कब आए हैं, ये कुछ कुछ जो यहाँ पर इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है, जैसे मैंने जो यहाँ पे इंपॉर्टेंट पर टिक लगा दिया है, उनसे और प्रश्न अक्सर पूछे जाते हैं, तो उनको आपको तैयार कर लेना है। तो ये था हमारा आज का वीडियो। I hope आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। आप लोग इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। और देखिए मैं आप लोगों से फिर से कहना चाहूँगा कि अब आपको नोट्स बनाने की आवश्यकता नहीं है। आप डायरेक्ट हमारे टेलीग्राम चैनल पर जाकर आप वहां से नोट्स को परचेज कर सकते हैं। आपको नोट्स के साथ साथ टेस्ट सीरीज भी देखने को मिलेगी, तो ऐसे करके आपका समय भी बच जाएगा और आप कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को तैयार कर पाएंगे। इसके अलावा इस अध्याय से संबंधित वीडियो को देखने के लिए, इस अध्याय से संबंधित प्रश्नों के वीडियो को देखने के लिए मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया है, या फिर चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर आप वो वीडियो देख सकते हैं, ताकि आपको पता चले कि आपने यहाँ से कितना सीखा है। तो आशा करता हूं कि आपको ये सीरीज पसंद आ रही होगी। तो आज के लिए इतना ही। Thanks for watching. जय हिंद।